तो आज मैं जाओंगी यह जो मेरे आइब्रोस के सत्यानाश हो गया था उसको ठीक कराने तलब थ्रेडिंग करने जाओंगी मैं फूर देर बाद तो अभी मौसम भी बहुत थंड़ा है तो मैंने सोचा कि शाओर ले लेती हूँ और शाओर लेने के वाद ममी ने मुझे गरम गरम आलू के पराटी शेक की दिये और उससके साथ चाए भी बना की दिया लाल चाए और यहां पर मैं रेडी होने के बाद थोड़ा खुद को दिखा हरे थी अपना ड्रेस दिखा रही थी कि sipने रहा हे तो मैं आगई घर मैं अच्छे से नहीं होगा फिर भी ठीक ठाकी किया है और अभी मम्मी भी घर पे नहीं है वह जैगा हो गई है तो यह सब कपड़ा भी मुझे सेट करना है यह सब धोके ममी ने ऐसे बेट पर रख दिया है अभी मैं इन सब को अलमारी में अच्छे से मिला के रख दूँगी इधर भी कुछ है मैं घर पे नहीं थी तो ममी बस ऐसे रख दिया और यह काम मेरा ही रहता है कपड़ों को सेट करना तो मैं यह कर लेती हूं और किचन में तो भी कुछ काम है नहीं सब कुछ क्लीन है बस यह करना है मुझे काम करते करते मुझे था भूख लग गया तो मैं यह केक खाऊंगी और यह ही मेरी मम्मी जो कि बिल्कुल शाम होने के बाद ही अपना भाई के घर से आई थी और कुछ बोल रही थी चिला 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 की नीचे से तो यह बोला ऐसे कोई भी अगर नीचे से उसको बोलाएगा मतलब family में मैं ममी पापा तो यह ऐसे दोर के चला जाता है मैं भी बाहर से आती हूँ तो यह ऐसे चला जाता है और पता नहीं इतना खुश क्यों होता है इसको लगता है कि जरूर इसके लिए कुछ लाए है यह मैंने ममी को स्पेशली लाने बोला था पकोड़े यह है डाल के पकोड़े यह आलू के है और यह अंडा का पर यह वाले बहुत ही यम्मी होते हैं बहुत जादा टेस्टी बार बारी शोड़ा है और हमने सारे पकोड़े खा लिया और अब ममी को चाए पीना है तो हमें चाए बना रही हूँ मैंने भी चाए नहीं पिया अभी तक और आज हम लोग सुबे से लाल चाए पी रहे हैं तो यह चाए हो गये रेडी यह मेरा है चेनी वाला और यह ममी का बीना चेनी का और मैंने जादा लिया है मैं लाल चाए बहुत जादा पीती हूँ यह फुल कप भी अगर मुझे बढ़के देते तब भी मैं पीलूँगे यह बहुत पसंदे लाल चाए तो आज आएंगे हमारे कुछ फ्रेंड्स हमारे मेरे घर पे क्योंकि आज हम लोग करने वाले ब्रियानी पार्टी अज कील चाए अगी तो उसी की तैयारी चल रही है अब तो सबसे पहले मैं पूरा घर expensive clean करती हूं और घर clean करने से जादा बुछे क्या होता है और वह लोग तो दो तीन बचे त्हें स्वेराण करों उसके बाद फिर देखते हैं क्या होता है और वो लोग तो दो तीन बचे तक आएंगे शायद सब लोग तो देखके ये पुरा मैस हुआ परा है ये सब तो ये सब मैं हटा दूँगी इसमें तो फूल ही नहीं मैंने सारे फ्लावर निकाल दिये है और मैंने कुछ किया था शा क्लिन कर दिया मतलब सब भटाण के सब डूल 和 गेरा सब साफ कर दिया और ये कुछ एक्स्टर समान जो है सको देखते हैं बाद में क्या कर सकते है क्या है यापे बहुत 220 एसे एक्स्टर समान क्योंकि जो हम लोग लाए थे fan जिसको मैंने जो मेरे vlog में मैंने दिखाया थे कि new fan लाए है तो उसको भी change कर दिया उसका भी बहुत तेज आवाज आता था तो उसके बदले हम लोग ने फिर से एक नया fan लिया है हम दिखाती है तो ये वाला fan हम लोग ने लिया है यह से रिमोट से इसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं ऐसे इसका speed भी बढ़ता है यहां से और यहां पर एक LED light भी है जो कोई काम का नहीं है बस ऐसे थोड़ा अच्छा लगता है इससे लिए जो कोई काम का अच्छा है लेकिन अब इससे अच्छा नहीं मिला मुझे तो इसलिए यह वाला ही लगा लिया तो मेरा सब काम हो चुका है और अभी मैं भी थोड़ा रेडी हो गई हूं क्योंकि अभी मैं जाड़ी हो मार्केट रेक्स भी आएंगे उदर से कुछ समान लाना है उसके लिए वो नहीं ले पाएंगे अपे ले तो मुझे जाना पड़ेगा तो मैं जाओंगी मार्केट इसलिए मैंने पस अभी हैसे मैं रेटी हो गई मार्केट आएंगे फिर में शाओर लूँ कि बहुत गर्मी लगेगा ने कि बाद मुझे पता है मैं आगी मार्केट से और ममी आपे बिर्यानी के तैयारी कर रही है मैं थोड़ा थी खाती हूं अप लोगों को यह क्या बना रही है आप बिरिस्टा बिरिस्टा वापे एक चलि करते हैं और यह सही जए चीकन के लिए ना यह चिकन्दली तैसा था रही है मेरे माम में बिल्कुल लाल हो चुकी है तो सब कुछ यहां पे चिकन भी है यह सब कुछ कर रह रहिए और मैं बीच भीच में आप लोगों के साध शेयर करते रहूंगी और यह खाने के इसके बाद next step क्या है इसके बाद chicken बनाओंगी और अभी नाइका से पार्सल आया है इसमें मम्मी का समान है और मेरी शायद हेर सीरम या कुछ होगा इसमें तो मम्मी का समान उनको दे देते हैं और यह चिकन भी चिकन रेडी हो रहा है यहां पर और मीस में अब एट करेंगे रही और बिर्यानी का चावल और अथम लोग यह वाला चावल यूज कर रहे है बुटलाइस का बिर्यानी बासमति राइस इसी से बनाया था लास्ट टैम भी है ना है यह बहुत अच्छा होगा है हम अभी एट कर रही है गी अम में अलग तरीके सा बनाती है बिर्यानी बहुत तेस्टी अब बाद में फिर से डालेंगी ना उपर से अधी वह मिर्ची उट सी डाल दिया है कि यह राइस भी दोके रख दिया है और आज मैं सोच रही हूँ कि अपने यह वाला सूट पहनो बहुत दिन से मैंने पहना भी नहीं है बहुत दिन पहले एक बड़ पहना था उसके बाद से अभी तक नहीं पहना है यह पहन लेती हूं राइस रेडी हो चुके है बिल्यानी के लिए और में लेयरीं कर लिए है अलू भी आट कर दिया थ्री लेयरींग हो चुका है अभी में शायद एट करेंगे अंडा येस और एक पहले से थोड़े जादा बॉयल हो गया अब पता नहीं फिर से इसमें और जादा हो जाएगा गरम से यह लास्ट लेयरींग है ना अब जाएगा इसके बाद घी इसके बाद घी अच्छा फिर से देड़े बिरिस्ता इसको क्या बोलते है हिंदी में पता नहीं और एक लास्ट लेयर अभी होगा चिकन का उसके बाद राइस ओपर से खतन और ये लास्ट लेयर है राइस का अब भी इस मैठ होगा गी इसके बाद पूट कोलर हां थोड़ा सा है डाल दिया बहुत सब्सक्राइब की अच्छा ना चाहता हो जाएगा अच्छा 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 और मैंने ये नॉर्मल वाइट प्लाजू के साथ पहना है क्योंकि इसके साथ में जो पैंट है ये वाला ये थोड़ा भी पैंट इसमा गर मी लगेगा नया है क्योंकि इसलिए मैंने इसके साथ ही पैंट लिया और गर में मिस्टी वाला आया था मिठाई वाला तो ममी ने लिया वह उंकल बहुत ही अच्छा घर का पना हुआ मिठाई लाते हैं तो यह ले लिया मिठाई सब के लिए और वो लोग बस आती ही होंगे और यहां पर देखिए बिर्यानी एक्दम रेडी हो चुके हैं बहुत ही कलरफुल और टेस्टी मतलब ममी ने थोड़ा रेट कलर जादा यूज कर दिया था लेकिन बहुत ही अच्छा बना था बिर्यानी तो सब लोग चले गए अभी थोड़ी देर पहले गए और मैंने कोई भी क्लिप नहीं लिया कि मेरे साथ कुछ ऐसा हो गया मतलब कोई मेरा इमेल को हैक करके वो कुछ करने का कोशिश कर रहा था शायद यूटूब में तो उसका बार बार नोटिफिकेशन आ रहा है मैं तो सब्सक्राइब करें और जो भी मेरे चैनल के साथ छेर चार या कुछ भी कर रहे हैं इससे पहले भी एक बार फेस्बूक के साथ भी किसी ने कुछ किया है तो मैं सोच रहे हूं कि मैं कंप्लेंड कर दू एक बार तो कौन है वो तो फिर पता चली जाएगा व्यासा ना ठीक नहीं है किसे के अकाउंट के साथ ऐसे चीर चार करना जीमिल के साथ यूट्यूब के साथ फेस्बूक के साथ तो एक बार कंप्लेंड करना ज़रूरी है और पता चली जाएगा फिर कौन कर रहा है कौन सा फोन से या किसे वो सब डिटेल में निकली जाएगा कर दो